Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे फॉल्कन 9 के बारे में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन अपनी टेलीकम्युनिकेशन सैटेलाइट जी ट्वेंटी को स्पेस एजेंसी स्पेस-X की मदद से लॉन्च करेगा। ऐसा पहली बार होगा जब ISRO अपने किसी मिशन को लॉन्च करने के लिए स्पेस-X के फॉल्कन 9 हेवी लिफ्ट लांचर का इस्तेमाल करेगा। इसकी घोषणा इसरो के कमर्शियल पार्टनर न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड ने की है। भारत के रॉकेट में 4 टन से ज्यादा भारी सैटेलाइट को लॉन्च करने की क्षमता नहीं है, इसलिए एलन मस्क की कंपनी स्पेस एजेंसी के साथ मिलकर काम करने का फैसला लिया गया है। इससे पहले भारत भारी सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए फ्रांस के नेतृत्व वाले एरियन स्पेस कंसोर्टियम पर निर्भर था। अब हम बात करेंगे GSAT-20 के बारे में। GSAT-20 satellite को विशेष रूप से दूर दराज के इलाकों में संचार व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए डिजाइन किया गया है। इसरो ने कहा है कि GSAT-20 satellite का नाम जी सेट एन टू होगा और यह अनिवार्य रूप से दूर दराज के क्षेत्रों में ब्रॉडबैंड इंटरनेट सुविधा देगा। इस सैटेलाइट का वजन 4700 किलोग्राम है। यह 48 G P B S की स्पीड से इंटरनेट सुविधा देगा। यह सैटेलाइट अंडमान निकोबार आइलैंड, जम्मू और कश्मीर, लक्षद्वीप सहित दूरदराज के भारतीय क्षेत्रों में संचार सेवाएं देगा। इसे 2024 की आखिरी तिमाही में लॉन्च किया जाएगा। अब हम बात करेंगे स्पेस-X के बारे में। अमेरिकी इंजीनियर एलन मस्क ने 2002 में स्पेस-X की स्थापना की थी। यह स्पेस ट्रांसपोर्टेशन सर्विस कंपनी है। स्पेस-X स्पेस में लिक्विड प्रोपेलेंट रॉकेट भेजने वाली पहली निजी कंपनी है। इसने 2008 में फॉल्कन 1 लॉन्च किया था। इंटरनेशनल स्पेस सेंटर पर स्पेसक्राफ्ट भेजने वाली स्पेस-X पहली प्राइवेट कंपनी है। उसे यह कामयाबी 2012 में मिली थी। 30 मई 2020 को स्पेस-X के ड्रैगन 2 रॉकेट से पहली बार दो एस्ट्रोनॉट इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन भेजे गए थे। स्पेस-X को ही क्यों चुना गया है इस मिशन के लिए? तो GSAT-20 का वजन इसरो के सबसे शक्तिशाली रॉकेट एल वी एम थ्री की प्रक्षेपण क्षमता से लगभग 4700 किलोग्राम अधिक है। 4000 किलोग्राम से अधिक वजन वाले अपने भारी उपग्रहों के लिए भारतीय यूरोपीय प्रक्षेपण प्रदाता एरियन स्पेस पर निर्भर था। हालांकि एरियन स्पेस भारी प्रक्षेपण यान एरियन 5 को पिछले साल जुलाई में सेवानिवृत्त कर दिया गया है और इसके उत्तराधिकारी एरियन 6 का पदार्पण होना अभी बाकी है। अब हम बात करेंगे फॉल्कन 9 के बारे में। स्पेस-X का फॉल्कन 9 पहला ऑर्बिटल क्लास रॉकेट है जिसे दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है।
फॉल्कन 9 को अब तक 105 बार लॉन्च किया गया है। यह छियासठ कामयाब लैंडिंग कर चुका है। फॉल्कन हैवी को सबसे ताकतवर ऑपरेशनल रॉकेट भी माना जाता है। इसकी क्षमता मंगल पर 16,800 किलो वजन ले जाने की है। 6 फरवरी 2018 को फॉल्कन हैवी ने पहली उड़ान भरी थी। इससे एलन मस्क की टेस्ला कार को स्पेस में भेजा गया था। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.